सब्सक्राइब कीजिए channel Tech Study को। चैनल के सामने जो सब्सक्राइब वाला बटन है उस पर ज़रूर क्लिक करें और उसके सामने जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर दबाएँ, जिससे कि आपको सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।
स्वागत है आपका Tech Study channel पर, जिसमें आज हम welder trade theory का एग्जाम पेपर सॉल्व करने वाले हैं, जो कि है एनसीवीटी 2019 annual exam का। 2019 में पहली बार एनसीवीटी के सारे एग्जाम्स एनुअल हुए थे, सेमेस्टर सिस्टम को हटाया गया था। तो यहाँ पे आज हम वो 50 क्वेश्चन देखेंगे जो कि 2019 annual exam में पूछे गए थे। तो आइए वन बाय वन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, सोल्डरिंग फ्लक्स का चयन किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन है, सोल्डर के कार्यकारी तापमान पर, जोड़े जाने वाले पदार्थ के आधार पर, सोल्डरिंग प्रक्रम पर, उपरोक्त सभी। तो जो हम सोल्डरिंग फ्लक्स का चयन करते हैं उसमें ये सारे पैरामीटर को ध्यान रखते हैं। तो राइट आंसर आपका डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर दो है, एक छोटी ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम से कितने एम एम मोटी स्टील की प्लेट को शीघ्रता से पिघलाया जा सकता है? यानी एक अगर छोटी ऑक्सी एसिटिलीन की फ्लेम हो तो हम कितनी एम एम मोटी स्टील की प्लेट को पिघला सकते हैं? 1.5 mm, 6 mm, 7.5 mm या 8.5 mm। राइट आंसर आपका यहाँ पे 1.5 mm। क्वेश्चन नंबर थ्री है, स्पेस में समान धातुओं को प्लास्टिक या आंशिक गलन स्थिति तक गर्म करके वेल्डिंग की जाती है। तो यहाँ खाली स्थान में क्या भरना है? Brazing, pressure welding, fusion welding या सोल्डरिंग। तो आपका राइट आंसर है प्रेशर वेल्डिंग। इसमें हम क्या करते हैं, किसी भी धातु को जिसको वेल्ड करना उसको प्लास्टिक अवस्था तक उसकी गर्म करते हैं, उसके बाद उसकी वेल्डिंग की जाती है प्रेशर अप्लाई करके। क्वेश्चन नंबर फोर है, ट्राई स्क्वायर विनिर्दिष्ट किए जाते हैं। तो जो ट्राई स्क्वायर यानी जिसको हम गुनिया बोलते हैं हिंदी में, उसको हम किससे विनिर्दिष्ट यानी किससे स्पेसिफाई करते हैं? तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ए, ब्लेड की लंबाई से। जो उसकी ब्लेड की लंबाई होती है उससे हम उसको स्पेसिफाई करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्न में से कौन सा आर्क ब्लो का प्रभाव है? पेनिट्रेशन, कमजोर वेल्ड, ए और बी दोनों, उच्च गलन। अगर आर्क ब्लो हो रही है वेल्डिंग करते टाइम तो उसका प्रभाव कौन सा है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है ए और बी दोनों, यानी कि उससे पेनिट्रेशन में भी कमी आएगी और वेल्डिंग भी हमारी कमज़ोर होगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, वेल्डिंग शॉप में कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर उपयोग किया जाता है? तो जो वेल्डिंग वर्कशॉप होती है वहाँ पे हम कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर यानी कि कौन सा अग्निशामक यंत्र प्रयोग करते हैं, किस टाइप का? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है C O two extinguisher. Carbon dioxide जो फायर एक्सटिंग्विशर होता है उसको हम वेल्डिंग शॉप में इस्तेमाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, वेल्ड प्रतीक ओ का प्रयोग स्पेस को दर्शाने के लिए किया जाता है। Seam weld, spot weld, projection weld या फ्लैश बट वेल्ड। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका स्पॉट वेल्ड। क्वेश्चन नंबर एट है, किस नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट के संचालन के लिए बिजली की आवश्यकता नहीं होती है? तो यहाँ पे ऐसा कौन सा एनडीटी टेस्ट है जिसके लिए बिजली की आवश्यकता नहीं होती? तो आपका राइट आंसर है डाई पेनिट्रेशन टेस्ट। इसमें हमारे तीन लिक्विड होते हैं, जिससे हम आपका नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट नहीं, जिससे हम वेल्डिंग में क्रैक्स हैं इनकी पहचान करते हैं, कितना क्रैक है, कहाँ पे क्रैक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारतीय मानक अनुसार किसी इलेक्ट्रोड कोड में दो अक्षर होते हैं, चार संख्या वाले नंबर के साथ दूसरा अक्षर क्या दर्शाता है? तो जो इलेक्ट्रोड का कोड होगा चार संख्या वाले नंबर का, उसमें जो दूसरा अक्षर होगा वो क्या दर्शाएगा? तो आपका राइट आंसर यहाँ पे कवरिंग का प्रकार, जो इलेक्ट्रोड का आपका कोर वायर है उसका जो कवरिंग का प्रकार है वो दर्शाता है आपका दूसरा अक्षर। क्वेश्चन नंबर टेन है, प्रगतिशील गॉजिंग में गॉजिंग टार्च का कोण प्रारंभिक तीस अंश कोण से कितना कम हो जाता है? तो जो प्रोग्रेसिव गॉजिंग होती है उसमें जो एंगल होता है वो आपका पाँच से दस डिग्री कम हो जाता है तीस डिग्री से। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, स्निप के ब्लेड को शार्प करने के लिए के कोण पर ग्राइंड किया जाता है। तो जो स्निप है उसके ब्लेड को अगर हमको शार्प करना हो तो उसको हम ग्राइंड करते हैं सत्तासी डिग्री पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, गैस वेल्डिंग में इनमें से किस प्रकार की फिलर रॉड का प्रयोग किया जाता है? तो गैस वेल्डिंग में जो हम फिलर रॉड का प्रयोग करते हैं वो हमारी होती है इन सभी तरह की, यानी फेरस फिलर रॉड भी होती है, नॉन फेरस फिलर रॉड भी होती है, एलॉय टाइप फिलर रॉड भी प्रयोग करते हैं हम। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, एस एम ए डब्ल्यू को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो एस एम ए डब्ल्यू का फुल फॉर्म होता है आपका सील्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग। तो इसको हम जानते हैं मैनुअल मेटल आर्क वेल्डिंग के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये पूरी तरह से मैनुअल ऑपरेशन होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, नर्म फ्लेम, नर्म फ्लेम यानी सॉफ्ट फ्लेम का वेग वेलोसिटी होता है। तो जो सॉफ्ट फ्लेम होती है उसका वेलोसिटी होता है दस से पंद्रह मीटर प्रति सेकेंड। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, असुरक्षित वेल्डिंग अभ्यास के दौरान आर्क को प्रत्यक्ष रूप से देखने पर क्या होता है? तो अगर हम असुरक्षित वेल्डिंग अभ्यास कर रहे हैं उसके दौरान अगर हम आर्क को डायरेक्टली देख लेते हैं तो आपका आर्क आई आ जाती है, जिससे आपकी आंख में पेन होता है और आंख में आंख लाल हो जाती है आपकी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है? Impact test, tensile, nick break test या मैग्नेटिक प्रैक्टिकल? प्रैक्टिकल नहीं होगा, यहाँ पे पार्टिकल होगा, मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट जिसको हम एमपीटी बोलते हैं। तो यहाँ पे जो आपका मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट है ये है आपका नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट या एनडीटी जिसको हम बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, ऊष्मा उपचार प्रक्रिया द्वारा मजबूत किए गए उपकरण को दोबारा गर्म करने और ठंडा करने जिससे कि मजबूती प्राप्त की जा सके की प्रक्रिया को कहते हैं case hardening, induction hardening, tempering या फ्लेम हार्डनिंग। तो इसको हम बोलते हैं टेम्परिंग। क्वेश्चन नंबर एटीन है, किस प्रक्रिया का प्रयोग भंगुरता को कम करने और उपकरण की मजबूती को बढ़ाने के लिए किया जाता है? यानी ऐसी कौन, ऐसा कौन सा ऑपरेशन है जिससे हम ब्रिटल, जो ब्रिटलनेस होती है, भंगुरता होती है, उसको कम करते हैं और जिससे कि उपकरण की मजबूती बढ़ाई जा सके। तो आपका राइट आंसर यहाँ पे टेम्परिंग। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, टिग वेल्डिंग प्रक्रिया में गैस नोजल बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? चिकनी मिट्टी, सिरेमिक, बेकेलाइट या इलाम। तो आपका राइट आंसर है सिरेमिक। जो गैस की नोजल होती है वो आपकी सिरेमिक की बनी होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, यदि टिग वेल्डिंग प्रोसेस में गैस का प्रवाह उपयुक्त ना हो तो क्या होगा? अगर टिग वेल्डिंग में गैस का फ्लो प्रॉपर नहीं है, उपयुक्त नहीं है, तो क्या होगा?
छिद्रिलता, यानी जो आप वेल्डिंग करेंगे उसमें छिद्रता आएगी, ये एक वेल्डिंग दोष होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, मिग मैग वेल्डिंग में यदि गैस रेगुलेटर से एक समान रूप से बाहर नहीं आ रही तो वेल्ड बीड में क्या दोष उत्पन्न हो सकता है? मिग यानी मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग और मैग यानी मेटल एक्टिव गैस वेल्डिंग में अगर गैस रेगुलेटर से एक समान रूप से बाहर नहीं आएगी तो क्या होगा? छिद्रलता, ओवरलैप, ब्लो होल या अंडरकट। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है डी, अंडरकट का दोष उत्पन्न होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, टंगस्टन इलेक्ट्रोड का मेल्टिंग पॉइंट है। तो टंगस्टन इलेक्ट्रोड का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो होता है आपका चौंतीस सौ दस degree Celsius. Question number twenty three है, गैस वेल्डिंग में वेल्ड की दिशा के साथ होने वाले डिस्टॉर्शन को कहते हैं। तो अगर जो वेल्ड की दिशा है उसके साथ डिस्टॉर्शन हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं longitudinal distortion. Question number twenty four है, ऑक्सी एसिटिलीन न्यूट्रल फ्लेम में दहन के कितने चरण होते हैं? तो जो न्यूट्रल फ्लेम होती है उसमें दहन के टोटल दो चरण होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, टैक वेल्डिंग के दौरान भारी व बड़े साइज की प्लेटों को वेल्ड जिग पर सेट करने के लिए किस प्रकार के क्लैंप का उपयोग किया जाता है? C clamp, U clamp, screw clamp या ये सभी। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है screw clamp. Question number twenty six है, जोड़ के बॉटम पर रूट रन के प्रोजेक्शन को कहते हैं। तो जो जोड़ का बॉटम होता है उस पर हम जो रूट रन का प्रोजेक्शन है उसे हम कहते हैं root penetration. Question number twenty seven है, उस आसान टेस्ट का नाम बताएँ जिसका प्रयोग वेल्ड में दरार ढूँढने के लिए किया जाता है, यानी जो वेल्ड में क्रैक ढूँढने के लिए किया जाता है। Ultrasonic test, stethoscope test, gamma ray test या एक्सरे टेस्ट। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है अल्ट्रासोनिक टेस्ट या जिसको हम बोलते हैं यूटी टेस्ट, यूटी। हाँ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, आयरन पाउडर इलेक्ट्रोड को प्रयोग में लाने का मुख्य लाभ क्या है? जोड़ में दरारों को नज़रअंदाज करता है, फ्लक्स कोटिंग की मजबूती को बढ़ाता है, वेल्ड के पूरा होने में लगने वाले समय को कम करता है या इलेक्ट्रोड के द्वारा आसानी से विद्युत का संचार करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर है वेल्ड के पूरा होने में लगने वाले समय को कम करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, एट एम एम वाले मोटे बट को चार एम एम के आकार के इलेक्ट्रोड से सबमर्ज्ड आर्क वेल्डिंग प्रक्रिया के लिए सेट किया गया करंट है पाँच सौ बीस एम्प्स, छः सौ बीस एम्पियर, सात सौ बीस एम्पियर या आठ सौ एम्पियर। तो आपका राइट आंसर होगा यहाँ पे छः सौ बीस एम्पियर। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, सील्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग प्रक्रिया का क्या लाभ है? तो जो इसका मेन लाभ होता है वो होता है आपकी सरफेस को किसी भी स्थिति में वेल्ड किया जा सकता है। जो सील्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग होती है इसमें हम किसी भी स्थिति में वेल्ड कर सकते हैं, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, ओवरहेड या कोई भी जो पोजीशन हो उसमें हम वेल्डिंग कर सकते हैं। ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, भारी मोटाई की गढ़ाई और ढलाई किसके द्वारा वेल्ड की जा सकती है? तो जो भारी मोटाई की गढ़ाई और ढलाई करनी है उसके लिए हम फ्रिक्शन वेल्डिंग का प्रयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, उस दोष का नाम बताएँ जिसमें डिपॉजिट धातु की सतह पर पिन होल्स का निर्माण होता है।
क्रैक, फ्यूजन की कमी, छिद्रलता या कम भेदन। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है सी, छिद्रिलता। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है जी टी ए डब्ल्यू यानी गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग प्रक्रिया में प्रयुक्त इलेक्ट्रोड के मटेरियल का नाम बताएँ। तो ये जो होता है आपका टंगस्टन इलेक्ट्रोड होता है, जिसको हम टिग वेल्डिंग भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है एफ सी ए डब्ल्यू क्या है? तो एफ सी ए डब्ल्यू का फुल फॉर्म होता है आपका फ्लक्स कॉर्ड आर्क वेल्डिंग। इसमें हम हॉलो इलेक्ट्रोड यूज करते हैं, खोखला इलेक्ट्रोड का प्रयोग करते हैं इसमें। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, लोहार द्वारा छेनी बनाना उदाहरण है मोल्डिंग का, सीमिंग का, फोर्जिंग का या रिवेटिंग का। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है फोर्जिंग का। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, आर्क वेल्डिंग में निम्न में से किस प्रकार का पाइप जोड़ बनाया जाता है? बट जोड़, एल्बो जोड़, कंपोजिट जोड़ या ए सभी। राइट आंसर है आपका ए सभी, डी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, टिग वेल्डिंग का प्रयोग स्पेस की वेल्डिंग के लिए किया जाता है, ferrous metal, aluminium, stainless steel या ए सभी। तो जो टिग वेल्डिंग है यानी टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग है, उससे हम इन सभी धातुओं की वेल्डिंग कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, वेल्डिंग संकेत के कुल कितने तत्व होते हैं? तो वेल्डिंग संकेत के कुल तत्व होते हैं आपके सेवन। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, थर्मिट रिएक्शन समय क्या है? थर्मिट रिएक्शन टाइम क्या है? चार से छः सेकंड, सात से दस सेकंड, ग्यारह से तेरह सेकंड या पच्चीस से तीस सेकंड। तो थर्मिट रिएक्शन है, जो थर्मिट वेल्डिंग हम करते हैं तो उसका जो रिएक्शन है वो आपका पच्चीस से तीस सेकंड का होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, तांबे की धातु को पूर्व गर्म करने का तापमान स्पेस तक होता है सौ से एक सौ तीस, एक सौ पचास से दो सौ साठ डिग्री सेल्सियस, दो सौ सत्तर से चार सौ पच्चीस डिग्री सेल्सियस या चार सौ पच्चीस डिग्री सेल्सियस से अधिक। तो आपका राइट आंसर यहाँ पे एक सौ पचास डिग्री सेल्सियस से दो सौ साठ degree Celsius. Question number forty one है, स्पेस का प्रयोग स्लैग को हटाने के लिए किया जाता है, ball peen hammer, hearth clamp, chipping hammer या इलेक्ट्रोड होल्डर। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा चिपिंग हैमर, इससे हम स्लैग को हटाने का काम करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, टिग वेल्डिंग में प्रयोग किए जाने वाले इनर्ट गैस सिलेंडर का रंग क्या होता है? तो जो इनर्ट गैस सिलेंडर होता है उसका रंग होता है आपका मोर के रंग के समान नीला। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, वेल्डिंग के दौरान लंबी आर्क के प्रयोग को टालने का कारण है, या ओपन सर्किट वोल्टेज को बढ़ाता है, या मूल धातु को बहुत कम संगलन प्रदान करता है, वेल्डिंग के दौरान जोड़ में दरारें उत्पन्न करता है, या अधिक इलेक्ट्रोड का उपभोग करता है। तो जो लंबी आर्क होती है उससे अधिक इलेक्ट्रोड की खपत होती है, इसलिए हम लंबी आर्क का प्रयोग नहीं करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, रूटाइल इलेक्ट्रोड्स पर की कोटिंग की जाती है, titanium dioxide, cellulose, calcium carbonate या कैल्शियम फ्लोराइड। तो आपका राइट आंसर यहाँ पे titanium dioxide. Question number forty five है, टू स्टेज रेगुलेटर का उपयोग किया जाता है सिलेंडर में, मैनिफोल्ड में, ए और बी दोनों में, पाइपलाइंस में। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है ए और बी दोनों में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, ब्रॉन्ज वेल्डिंग में वेल्डिंग तापमान रखा जाता है तीन सौ पच्चीस डिग्री सेल्सियस, चार सौ पच्चीस डिग्री सेल्सियस, पाँच सौ पच्चीस डिग्री सेल्सियस या एक सौ पच्चीस डिग्री सेल्सियस तक। तो जो ब्रॉन्ज वेल्डिंग होती है उसमें हम तापमान चार सौ पच्चीस डिग्री सेल्सियस तक रखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 47, एसिटिलीन में हाइड्रोजन की मात्रा होती है 92.3%, 7.7%, 54.7% या 82.3%। राइट आंसर आपका यहाँ पे 7.7%। जो एसिटिलीन गैस होती है उसमें हाइड्रोजन की मात्रा 7.7% होती है। क्वेश्चन नंबर 48 है, वेल्डिंग की लेफ्ट वर्ड टेक्निक में ब्लो पाइप को कितने कोण पर रखा जाना चाहिए? 30 से 40 डिग्री, 40 से 50 डिग्री, 60 से 70 डिग्री या 70 से 80 डिग्री। तो जो लेफ्ट वर्ड टेक्निक होती है उसमें हम जो ब्लो पाइप है यानी जो आपका वेल्डिंग टॉर्च होता है उसको हम 60 से 70 डिग्री पे रखते हैं। क्वेश्चन नंबर 49 है, किस प्रकार की आर्क वेल्डिंग मशीन में आर्क ब्लो की समस्या उत्पन्न होती है? तो आर्क ब्लो की समस्या हमेशा डीसी वेल्डिंग मशीन में उत्पन्न होती है। क्वेश्चन नंबर 50 है, एसिटिलीन सिलेंडर का रंग होता है, तो एसिटिलीन सिलेंडर का रंग होता है मरून कलर का। ये थे 50 क्वेश्चन जो कि आपके 2019 एग्जाम में पूछे गए थे, एनुअल एग्जाम हुआ था। तो आने वाले जो एग्जाम है 2020, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आप पुटअप हो सकते हैं। और अगला वीडियो जो होगा 2018 का पेपर सॉल्यूशन होगा, उसके बाद 2017 का होगा। सेमेस्टर वाइज भी इस पर सॉल्यूशन आएंगे, बैक टू बैक अभी हम वीडियो इस चैनल पे डालते रहेंगे। तो चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए।